एगाईस कैसे आप सबी लोग आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अपने कॉंसे बेडिवाइस में TWRP कैसा इंस्टॉल कर सकते 2023 में क्या कुछ प्रोसेस रहने वाला है और इसको इंस्टॉल करने के बाद परेमिनेंट कैसा करते हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूं आपको आने अपने डिवाइस के सेडिंग्स पर आपको आजाना है इधर देख सकते मी वाई वर्जन इस पर आपको दो तीन बार टैप करना है आपको आजाना है बैक यहां पर थोड़ा सा नीचे आने के बाद देख सकते मी अनलॉक स्टेटस इस पर आपको टैप करना है तो यहां पर देख सकते हैं मेरा bootloader unlocked है यहां पर लिखा हुआ है इस डिवाइस अगर आपके डिवाइस पर कुछ इस सरी के यहां पर लिखा हुआ आ रहा है तो इसका मतलब आपका फून का आपको पहले bootloader को unlock करना पड़ेगा आपको आई बटन पर वीडियो मिल जादी तो पहले उस वीडियो को देख लो फिर इस वीडियो पर आजाओ तो जल्दी से पर प्रॉसेस को स्टार्ट करेंगे सबसे वहले आपको अपने डिवाइस के रिकवरी का इमेज फाइल डाउन कर लेना है open कर लेने के बाद यहां पर देख सकते डिवाइस का नाम सर्च कर लेना है तो मैं यहां पर अपने डिवाइस का नाम सर्च कर लेता हूं देख सकते यहां पर नीचे डिवाइस का नाम आ जाता इस पर आपको टैप करना है तो एक नया पेज लोड होता यहां पर थोड़ा सा नीचे आने के बाद देख सकते हैं, download links आपको मिल जाते, तो यहां पर आप कौनसे भी link पर tap कर सकते हैं, America या फिर यूरोप पर, अपने अमेरिका पर tap कर दीगे, तो यहां पर देख सकते हैं, पने device के TWRP इतने सारी versions शो करते, आप कौनसा भी version इसमें, पर description में given है, download कर लो, simply आपको इसको double tap करना है, यहां पर permission को अलाओ कर दो, तो देख सकते हैं, यहां पर आपको y type करना है, और एक बार आपको y type करना है, इंटर मानना है, तीन बार आपको y type करके यहां पर enter मार देना है, तो देख सकते हैं, यहां पर drivers install करने को बोलता, अपन c drive में आपको आ जाना है यहाँ पर देशे एडी भी करके एक folder create हो जाता अगर यह create नहीं भी हुआ है तो आपको उसको खुद से create करना है simply अपने इसको open कर लेंगे open कर लेने के बाद यहाँ पर इस recovery को paste कर देना है देख सकते यहाँ पर recovery अपनी paste हो चुकिए तो अब आपको आजाना है अपने device पर यहाँ पर आपको अपने device को power off कर लेना है अपना device यहाँ पर पर आपको अपने device के फास्ट बूड मोड पर आना है कैसा आना है मैं आपको बता देता हूं यहाँ आपको volume down button और power button एक साथ प्रेस करके रखना पड़ता थ आपको errors face करने को मिलते हैं अब आपको आजाने अपनी PC स्क्रीन पर हम यहाँ पर यहाँ पर दीखेगा इस पर आपको टैप करना है यहाँ पर आपको cmd टाइप कर देना है तो यहाँ पर कमांड प्रॉम्ट ओपन हो जाता यहाँ पर कुछ कमांड्स आपको पास करना पड यहाँ पर सीरियल नंबर शो करना बहुत साथ जरूर यह अगर शोग नहीं कर रहा है इसका मतलब आपका डिवाइस का बूट रडर लॉट है आपको पहले डिवाइस के बूट रडर को अनलॉक करना पड़ेगा तो यहाँ पर आपको यहाँ पर फाजबूट फ्लैस टाइब कर देना है तो यहाँ पर देशके सेंडिंग डिकवरी राइटिंग डिकवरी जैसा यहाँ पर फिनिस्ट लिखा हुआ गया मतलब आपके डिवाइस में टी डेबल रपी इंस्टॉल हो चुकी है यहाँ पर आपको थर्ड कमांड टाइप करना है क्या करना है मैं आ आपको कुछ नहीं करना है आपका डिवाइस यहाँ पर आपके डिवाइस टी डेबल रपी में बूट होगा थोड़ा से अधर अपने वेट कर लेते हैं देख सकते हैं यहाँ पर अपना डिवाइस टी डेबल रपी में बूट हो चुका है इंपली अपने डिवाइस को फि स्वाइब कर दीगे देख सकते हैं यहां पर बैक अप क्रेट हो चुका है अगर इनकेस कोई भी आपको बूट लूप देखने को मिलता तो यहां पर इस बूट वाली फाइल को रिस्टोर कर सकते हैं आपका डिवाइस सक्सेस्फुली बूट हो जाता यही टी टीपल रपी र लास्ट हो चुकी है आपको अपने डिवाइस को रिबूट कर लेना है सिंप्ली एपन रिबूट सिस्टम पर्सके डिवाइस को रिबूट कर लेते हैं ऑपने रिगोट में यहां आप Remember में यहां पर यहां उपसक्याश हो चुकी है तो ऐसा आप अपने कॉंसे भी शौमी के डिवाइस में TWRP को इंस्टॉल कर सकते हैं मेरे स्टेप्स को आप अच्छा फॉलो करो कोई भी आपको एरर फेस करने को नहीं मिलेगा तो भाई अगर आपके डिवाइस में रिकवरी इंस्टॉल हो चुकी है तो किस करना मत भूलो तो अपना वीडियो को एंड करें सी यू नेक्स्ट वीडियो